नमस्कार फ्रेंड्स फ्रेंड्स इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Teaching Aptitude का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि friends Odisha state BEd 2017 का ये क्वेश्चन पेपर है। तो Teaching Aptitude आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप किसी भी बीएड के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो। तो दोस्तों इस वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे नए हो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद है तो लाइक कर लीजिएगा, आपके दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम देखेंगे केवल Teaching Aptitude का क्वेश्चन पेपर और इसका जो कि जीके का क्वेश्चन ऑलरेडी हम आपको प्रोवाइड कर दिए हैं जो कि इसका आंसर के साथ। ओके, तो यहाँ पर आपका ट्वेंटी फर्स्ट नंबर से Teaching Aptitude क्वेश्चन यहाँ पर स्टार्ट हुआ है। फर्स्ट क्वेश्चन जो कि है देख सकते हो, the most effective method of character formation is. Okay, सबसे मोस्ट मेथड क्या है, इफेक्टिव मेथड कौन सा है जो कि है कैरेक्टर फॉर्मेशन के लिए। ऑप्शन में है teaching virtues through religious books, teaching by high character teachers, organizing specialist lecture on importance of values in life, rewarding virtuous behaviour and presenting high character model in the schools. Okay, तो यहाँ पर जो कि आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट मेथड कौन सा है, इसका राइट आंसर है option number D, rewarding virtuous behaviours and presenting high character models in the school. Option number D इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है the intellectual skills are reflected by. Intellectual skill जो क्या रिफ्लेक्टेड होता है कैसे, cognitive domain, psychomotor domain, affective domain, option D में है नॉन ऑफ दिस। यहाँ पर आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स इंटेलेक्चुअल स्किल्स के लिए यहाँ पर कॉग्निटिव डोमेन इसका आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the real goal of education should be. Okay, education का रियल गोल यहाँ पर होना चाहिए कैसा, securing a certificate, training to made a living, mastery of the subject matter, acquiring skills, habits and knowledge. यहाँ पर आपका राइट आंसर जो कि है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी है, जो कि acquiring skills, habits and knowledge इसका सही आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है life as if you were to die tomorrow, learn as if you were to live forever, whose quote is this. तो ये कोट जो है किसके द्वारा दिया गया है, जो कि ऑप्शन में है Mark Twain, Oscar Wilde, Nelson Mandela, Mahatma Gandhi. यहाँ पर आपका राइट आंसर फ्रेंड्स ये ऑप्शन नंबर डी है, जो कि महात्मा गांधी के द्वारा ये दिया गया है, ये आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है the technique of measurement of the pattern of social behaviour in a group is known as. Okay, किसी भी यहाँ पर ग्रुप में सोशल बिहेवियर को यहाँ पर मेजर करने के लिए यहाँ पर कौन सा टेक्निक यहाँ पर यूज किया जाता है। ऑप्शन बी में सोशियोमेट्री, सोशियोग्राम, social distance scale, interactional analysis. यहाँ पर आपका राइट आंसर फ्रेंड्स है सोशियोमेट्री, इसका सही आंसर है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। ओके, नेक्स्ट
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, what is the use of text book in a class. Class में यहाँ पर टेक्स्ट बुक का यूज क्या है? ऑप्शन में है to achieve teaching learning objective, to delimit what to be taught, to is the work of the teacher, to set new student new standards. Okay, तो यहाँ पर जो कि आपका राइट आंसर है friends, to achieve teaching learning objective. Teaching का जो भी ऑब्जेक्टिव है उसको जो कि अचीव करने के लिए यहाँ पर टेक्स्ट बुक को यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर। नेक्स्ट है John Locke's phrase of tabula rasa means. तो टेबुला रसा का जो कि है अर्थ क्या है, जो कि जॉन लोकेस के द्वारा जो भी यहाँ पर फ्रेज दिया गया है। Taal and Ras, free education, mind itself is a result of the process of evaluation, all of the above. यहाँ पर आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी है, जो कि mind itself is a result of the evaluation, process of evaluation, इसका आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है most important work of teacher is. Okay, एक टीचर का जो कि सबसे इंपॉर्टेंट वर्क क्या है? To maintain discipline, to organise teaching work effectively, to take care of students, to check the, uh, paper of the students. यहाँ पर आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी है, जो कि to organise teaching work effectively, उसका जो कि टीचिंग वर्क है उसको इफेक्टिवली ऑर्गेनाइज करना एक टीचर का सबसे इंपॉर्टेंट वर्क होता है। नेक्स्ट है if majority of the students in your class are weak you should. Okay, आपके क्लास में जो कि है बहुत सारे मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स जो कि है वीक है पढ़ाई में, तो यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए? ऑप्शन में है not care about bright students, तो ब्राइट स्टूडेंट्स को आपको यहाँ पर केयर नहीं करना चाहिए। Keep your teaching slow along with some extra guidance to the bright students. Okay, तो आपके टीचिंग को यहाँ पर टीचिंग को थोड़ा सा यहाँ पर स्लो करके जो कि ब्राइट स्टूडेंट्स को यहाँ पर एक्स्ट्रा गाइडेंस यहाँ पर आपको देना चाहिए। नेक्स्ट जो है कीप योर टीचिंग स्लो, आपके टीचिंग को स्लो कर लेना चाहिए। Keep your speed fast to increase the comprehensive of the students. Okay, यहाँ पर आपका राइट आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी होगा, keep your teaching slow along with some extra guidance to the bright students. तो आपके टीचिंग को थोड़ा सा स्लो करके जो कि वीक स्टूडेंट्स को यहाँ पर फायदा होगा और जो कि है ब्राइट स्टूडेंट्स को थोड़ा सा यहाँ पर एक्स्ट्रा गाइडेंस आपको देना चाहिए। नेक्स्ट जो है the real aim of teaching is, teaching का जो कि रियल एम क्या है? ऑप्शन में है to give knowledge and information, to involve people in activities, to impart knowledge, desirable change in behaviour. Okay, यहाँ पर आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स ये डिजायरेबल चेंज इन बिहेवियर, ये जो कि है टीचिंग का रियल एम होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। ओके, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है in order to join the teaching profession what is more important. Okay, teaching profession में ज्वाइन करने के लिए इम्पोर्टेंट क्या है?
सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जैसे कि ऑप्शन में है परसेंटेज ऑफ मार्क्स। ओके, तो आपका परसेंट है तो यहाँ पर आप टीचिंग प्रोफेशन में आपको ज्वाइन करना चाहिए। नेक्स्ट है Teaching Aptitude, तो आपके पास जो कि Teaching Aptitude का नॉलेज हो तो आप यहाँ पर टीचिंग प्रोफेशन में आपको जाना चाहिए। नेक्स्ट है you your, uh, belonging to reserve category, तो आपका कैटेगरी जो है रिजर्व कैटेगरी में आता है तो आपको ज्वाइन करना चाहिए टीचिंग प्रोफेशन में। Belonging to a family of teachers, okay, teachers का फैमिली, आपका बैकग्राउंड में सभी टीचर है तो आप भी टीचर में यहाँ पर ज्वाइन कर लेना चाहिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी होगा, Teaching Aptitude का आपका जो कि है, अ, नॉलेज है तो आपको टीचिंग प्रोफेशन में जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट जो है if you come to know that a students of your has started taking drugs what will you do. Okay, आपको पता चला कि एक स्टूडेंट जो कि आपका ड्रग यहाँ पर ले रहा है तो यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए, report to the principal, principal को रिपोर्ट करना चाहिए। Turn him out of the class for a week, एक वीक तक उसको उस क्लास में जो कि एंट्री नहीं कर देना चाहिए। नेक्स्ट है नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट है इन्फॉर्म his parents, उसका जो कि पेरेंट्स को इन्फॉर्म करना चाहिए। Will ignore his mistake, तो उसका जो कि मिस्टेक है उसको इग्नोर कर लेना चाहिए। यहाँ पर जो कि आपका राइट आंसर फ्रेंड्स है ऑप्शन नंबर ए होगा, रिपोर्ट टू द प्रिंसिपल, इसका आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है which of the following affects an individual development at a given time. Okay, individual development के लिए यहाँ पर कौन सा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हम देखेंगे कौन सा, कौन सा जो कि है अफेक्ट करता है इंडिविजुअल डेवलपमेंट के लिए। They are experience, option में बी में है interaction of nature and nurture, inherited potentialities, social pressure on the individual. Okay, तो इंडिविजुअल डेवलपमेंट के लिए जो भी इफेक्ट करता है फ्रेंड्स, ये आपका राइट आंसर जो है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी होगा, जो कि interaction of nature and nurture, किस तरीके से आपका एनवायरनमेंट है, आप किस तरीके से आप बढ़े हो, ये आपका जो कि इंडिविजुअल डेवलपमेंट के लिए ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ना कि आपका इनहेरिटेड, जो कि इनहेरिटेड पोटेंशियलिटी ये आपका नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पर आपका जो कि राइट आंसर है ये ऑप्शन नंबर बी होगा, interaction of nature and nurture. Next है the best remedy of the students problem related with learning is. Okay, students का जो कि प्रॉब्लम होता है लर्निंग प्रोसेस में, तो उसका बेस्ट रेमेडी क्या है उसको, उसका प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। ऑप्शन में है diagnostic teaching, suggestion for private tutor, supervise study, suggestion for hard work. Okay, यहाँ पर आपके आपका राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स बेस्ट रेमेडी जो कि है ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि डायग्नोस्टिक टीचिंग इसका सही आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है which quality of human being is necessary to lead a human life. Okay, ह्यूमन बीइंग का यहाँ पर कौन सा एक क्वालिटी है जो कि नेसेसरी है ह्यूमन लाइफ को यहाँ पर लीड करने के लिए। ऑप्शन में है capability of evaluation, capability of thoughts and logic, capability of thought, capability of imagination. यहाँ पर आपका राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी है जो कि capability of thoughts and logic इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है the ideal teacher. Ideal teacher यहाँ पर कौन सा है, जैसे कि टीचर्स द होल करिकुलम, जो भी करिकुलम है सभी को यहाँ पर जो भी होल करिकुलम को पढ़ाता है ये आइडियल टीचर है। नेक्स्ट जो है help the students in learning, learning में यहाँ पर जो हेल्प करता है। नेक्स्ट जो है मेंटेन गुड डिसिप्लिन, जो भी टीचर गुड डिसिप्लिन को मेंटेन करता है। नेक्स्ट जो है is a friend, philosopher and guide. Okay, यहाँ पर आपका राइट आंसर जो कि है ऑप्शन नंबर डी है, जो भी टीचर यहाँ पर फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड है ये आपका आइडियल टीचर में ये आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट जो है education as per constitution of India finds the entry in. Okay, education जो कि है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर जो कि आपका, अ, जो कि लिस्ट दिया गया है, जैसे कि concurrent list, state list, central list में, इन तीनों में से कौन सा लिस्ट में यहाँ पर एंट्री किया गया है एजुकेशन को। ओके, यहाँ पर आपका राइट आंसर है अपने जो कि कंकरेंट लिस्ट। तो कंकरेंट लिस्ट में क्या होता है कि मतलब कंकरेंट लिस्ट में जो भी यहाँ पर होगा तो उसमें जो कि है रूल रेगुलेशन जो कि स्टेट का भी होगा और सेंटर का भी होगा, जो कि कंकरेंट लिस्ट का जो भी सब्जेक्ट होगा। तो जो कि एजुकेशन को जो कि है कंकरेंट लिस्ट में रखा गया है। ओके, इसका जो है राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है which commission was appointed as a result of agitation. Okay, तो यहाँ पर जो कि है ऑप्शन में है Charter, Lord Macaulay, Woods, Hunter. यहाँ पर जो कि आपका राइट आंसर है जो कि हंटर, यहाँ पर आपका राइट आंसर है हंटर कमीशन। नेक्स्ट जो है maximum classroom problem are due to. Okay, सबसे ज़्यादा जो कि क्लासरूम प्रॉब्लम होता है किस लिए होता है? ऑप्शन में faculty curriculum, less intelligent students, ineffective teaching, faculty examination system. Okay, यहाँ पर जो कि आपका राइट आंसर रहेगा अपने से ऑप्शन नंबर सी होगा जो कि इनइफेक्टिव टीचिंग। ओके, इसलिए जो कि आपका क्लासरूम प्रॉब्लम होता है मैक्सिमम टाइम। ओके, नेक्स्ट है which ministry at the centre deals with education. Okay, यहाँ पर हम देखेंगे तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन पेपर जो कि है 2017 का है, तो 2017 के हिसाब से यहाँ पर हम देखेंगे तो जो कि एजुकेशन जो कि है कौन सा मिनिस्ट्री में था, जो कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा human resource development ministry. Okay, but 2020 से यहाँ पर जो कि है एजुकेशन को, एजुकेशन का जो कि मिनिस्ट्री को यहाँ पर रिनेम कर दिया है जो कि एजुकेशन मिनिस्ट्री के ये अंडर आ गया है जो कि एजुकेशन। ओके दोस्तों, तो ये आपका 2000 मतलब रिसेंटली आपको पूछा जाए तो एजुकेशन जो कि है कौन सा मिनिस्ट्री में है, जो कि एजुकेशन मिनिस्ट्री इसका सही आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो ये 2017 का था, इसलिए ये ऑप्शन नंबर सी होगा, पर रिसेंटली आपको पूछा है तो ये एजुकेशन मिनिस्ट्री होगा। ओके दोस्तों, तो ये आपका था Teaching Aptitude का क्वेश्चन जो कि 2017 का था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड्स। आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लीजिएगा और फ्रेंड्स चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो thank you friends, thank you for watching.